देखो मैंने ये सार को टेम कर लिया। और भाई ये को क्या पीछे आ गया मेरे? ओ कैप्रोसोरस भाई छोड़ दे छोड़ दे भाई, गलती होगी मेरे से। भाई ये छोड़ नहीं रहा, पीछे आज मार देगा। तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग? तो गाइस होपफुली आप लोग बढ़िया ही होंगे। तो आज हम प्ले कर रहे हैं दोबारा से Ark survival का एक और एपिसोड। तो इस एपिसोड में गाइस हमें अभी दिखा है, क्या दिखा है मुझे इतना बड़ा सा, ये क्या है? टाइटनासोर, पता नहीं टाइटनासोर हो कुछ। भाई कितना बड़ा ये, अगर ये एक पैर मेरे पे मारेगा तो मैं यहाँ से उधर जाके मर जाऊँगा, पर मैं इसके साथ पंगे नहीं लूँगा, मुझे पता है आप लोग कह रहे होगे कि एक हिट मार दे, पर मैं इसके साथ नहीं लेने वाला पंगा, क्योंकि मैंने लिया था एक बार पंगा तो मेरे साथ हो गया था दंगा। तो इसको छोड़ो, इसको घूमने दो। तो आज हमने फाइंड करना है सार्को को, और सार्को को टेम करना है आज हमने। तो देखता हूँ यार सार्को इधर उधर घूम तो रहा होगा, और वैसे भी कोई अच्छे लेवल का तो मुझे कोई डायनासोर मिल नहीं रहा आजकल। तो आज भी सार्को बेकार से लेवल का ही टेम करूँगा मैं, अगर कोई अच्छे लेवल का मिल जाएगा मेरी किस्मत में होगा तो उसको टेम कर लेंगे हम जल्दी से। और सारी चीज़ें लेके आया हूँ मैं, देख सकते हो उसका सैडल भी बना के लेके आया था मैं पहले ही से, क्योंकि मुझे पता था कि आज मैंने सार्को टेम करना है, तो इसलिए मैं सार्को का सैडल लेके आया हूँ अपने साथ। तो जल्दी से अर्जेंट इस पे उड़ के, मेरी अर्जेंट इसका आप कलर देख सकते हो, क्या बढ़िया कलर करा हुआ है मैंने इसके ऊपर। कौन सा कलर है ये? पर्पल कलर टाइप है, पता नहीं कौन सा कलर है। तो आ चुका हूँ मैं स्वैम्प एरिया पे, तो इधर ही आप लोगों को सार्को, स्कैप्रो, सांप, मेढक, पता नहीं क्या क्या होता है, बिजली वूफो, उसका नाम कुछ ऐसे ही रखा है इन्होंने गेम वालों ने, बेजल वूफो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ घूमती रहती हैं, तो कोई नहीं, यहाँ देखता हूँ मैं अगर कोई मिलता है तो मुझे सार्को। यहाँ पर तो आप देखोगे थोड़े थोड़े सेकंड, मिनटों, घंटों के बाद, सालों के बाद सार्को घूमते रहते हैं। तो ये देख सकते हो सार्को के दो छोटे बच्चे, उनका छोटा रूप कह सकते हो इनको। दो कैप्रोचोसस, कैप्रोचोसस होता है, पता नहीं कैप्रोचुअस होता है। तो अगर आप ये मेरे अर्जेंट अब इस पे जैसे मैं बैठा हूँ, अगर वहाँ से ही मेरे ऊपर जंप करेगा तो मुझे नी, नीचे उतार देगा। तो एक सार्को तो दिख चुका है मुझे आठ लेवल का, पर यार आठ लेवल तो बहुत ही कम है ना गाइस, आप भी बता सकते हो आठ लेवल को टेम करना कोई अच्छी बात तो है नहीं। तो मुझे और आगे ढूंढना पड़ेगा। और यहाँ पर देख सकते हो कितने बड़े बड़े ये क्या होता है इनका नाम मुझे खुद ही नहीं याद है, पैची, हाँ पैची है इनका नाम। तो इतने बड़े बड़े पैची घूम रहे हैं यहाँ पर, तो इनको भी हम टेम करेंगे गाइस। पैची नहीं है यार ये तो पैराथीरियम है, पैरासीथीरियम, पता नहीं कौन सा होता है। और ये देख सकते हो टाइटनोबोआ, और ये मेरे बेस पे पड़ा हुआ है ये छोटा सा।
अचीन, अचैतीना अचैतीना हाँ सीमेंटिंग पेस्ट के लिए। तो वो अच्छा डायनासोर है। इनके नेम भी कुछ इतने अजीब से हैं कि नाम भी प्रोनाउंस नहीं कर पाता मैं, पर कोई बात नहीं। और सार को देखता हूँ मैं यहाँ पर। मैं पूरा स्वैम्प एरिया में पूरा एक्सप्लोर करके जाऊँगा आज सार्को को टेम करने के लिए। आप भी इधर आके अगर आपने सार्को टेम करना है तो आप भी स्वैम्प एरिया में आके टेम कर सकते हो। तो मुझे एक और सार्को दिख चुका है, ये रहा सार्को सामने। तो ये तो अच्छे लेवल का होना चाहिए, 200-300 लेवल का, पर नहीं, तीन लेवल का ये। भाई ये नहीं बचेगा, आठ लेवल का तो चलो ठीक था, पर इसकी मौत पक्की है। तो इसके साथ आज मैं फ़ाइट लेने वाला हूँ। ये क्या कर पाएगा भाई, इसको एक दो अटैक ही आते हैं इसके ऊपर अटैक्स बहुत ही अच्छे हैं। और इसकी वाटर स्पीड देख के तो आप डर जाओगे भाई, इतना तेज़ जाता है ना ये वाटर के अंदर। ये वाटर क्रीचर है, बहुत ही अच्छा भी नहीं, बहुत ही गंदा भी नहीं, ठीक ठाक है, मीडियम लेवल का ही है वाटर के लिए। पर वाटर के लिए हमें वाटर वाले डायनासोर ही बढ़िया रहेंगे, जैसे बसीलोसोल, प्लीसोसोर और पता नहीं क्या क्या होता है, तूसोस, कुछ इस तरह से होते हैं। तो और तो मुझे दिख नहीं रही है, क्या दिख रहे हैं भाई छोटे छोटे से मुझे। ये देखो इसने क्या आतंक फैलाया हुआ है उसके ऊपर। ये दो दो जुड़वा बच्चे हैं इसी के, तो दो दो जुड़वे जुड़े हुए हैं एक साथ ही। तो यार यहाँ पर और सार को ढूँढने पड़ेंगे मैं। मुझे हो चुका है गाइस दो तीन घंटे हो चुके हैं यहाँ पर घूमते घूमते, पर मुझे कोई भी अच्छे लेवल का सार को नहीं मिल रहा यहाँ पर। तो उसके बाद मैंने बुला लिया अपना थैरी, क्योंकि मेरे ऊपर बहुत सारे अटैक्स होने लग गए थे। तो मैंने कहा भाई रुको भाई अब मैं बताता हूँ। तो अब आ चुका है यहाँ स्वैम्प का राजा थेरिजिनोसोरस। तो देखो भाई एक एक हिट में सभी को ख़त्म करेगा ये, क्योंकि इसका मिली डैमेज, हेल्थ सब ऑलराउंडर डायनो है ये। तो देखता हूँ यहाँ पर कहीं और घूमता है तो ये पैराथीरियम घूम रहा है यहाँ पर, तो इसको भी बजाता हूँ। अगर पीछे बैकग्राउंड नॉइस आ रही है तो थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि घर पे ही हूँ तो थोड़ा साउंड आता रहता है। तो इसको पैराथीरियम को ख़त्म करते हैं, देखो कैसे उड़ के गया भाई। तो ये तो भाई प्राइम मीट दे रहा है ये पैराथीरियम, तो ये अच्छी बात है कि मुझे यहाँ पर प्राइम मीट फार्मिंग करने के लिए ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा, किसी बड़े डायनो को नहीं मारना पड़ेगा, यहाँ पर ही मुझे प्राइम मीट मिल जाएगा। तो इनसे प्राइम मीट बहुत अच्छा मिल रहा है। तो मुझे अभी तक कोई सार्को नहीं दिखा यार, कोई अच्छे लेवल का, तीन चार सार्को ही दिखे थे। ये देखो गाइस एक एक हिट में तो मैं इनको ख़त्म कर दे रहा हूँ, क्योंकि ये छोटे छोटे लेवल के हैं ना, ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं। और स्वैम्प में वो भी लग सकती है हमारे ऊपर, लीचेस होती है लीच, अगर वो आपकी हेल्थ चूसती रहती है थोड़ी थोड़ी देर बाद, तो उससे भी बच के रहना पड़ेगा। ये रैप्टर वैप्टर पता नहीं क्या क्या घूम रहे हैं, रैप्टर के बच्चे भी घूम रहे हैं यहाँ पर, डिप्लो उप्लो डिल्फोसोरस।
तो जल्दी से मैं सारे पेड़ होड़ तोड़ के फाइबर भी ज़्यादा कड़ी मेहनत और घंटों के बाद मुझे मिला एक फाइनली एक सार्को। ये कितने लेवल का मुझे खुद नहीं पता कितने लेवल का है, पर इसको ही टेम करना पड़ेगा अब मुझे। होगा दस बारह लेवल के समथिंग है तो इससे पहले मैं दूर भाग लेता हूँ क्योंकि मुझे अपने डायनोस पैसिव पे रखने होंगे और जो भी इधर उधर बेकार से डायनोस घूम रहे हैं उनको मार दूँगा। क्योंकि अभी मेरे थर्जिनों की हेल्थ बहुत ज़्यादा है तो डैमेज थोड़ा ये ले लेगा इससे। और फिर हमारे पास इतना अच्छा बो है और इतने अच्छे ट्रैंक एरोस हैं कि दस ट्रैंक एरो भी नहीं लगेंगे, उससे पहले ये नॉकआउट हो जाएगा। तो कोई नहीं, इसको डैमेज देने दो, वहाँ पर फंसा के मैं इसको टाइम करता हूँ पत्थर के पास। इसके लिए ट्रैप की ज़रूरत तो होती नहीं है, क्योंकि ये लैंड पे बहुत ही स्लो होता है तो जिसकी वजह से मैं इसको आराम से टेम कर लूँगा। तो यहाँ पर ही चले जाता हूँ। देखो यहाँ पर कितने सारे टाइटन बुआ पता नहीं क्या क्या घूमने में लगे हुए हैं। तो इन सभी को मैं पहले मार ही देता हूँ यार, ये डिफ़िकल्ट होगा बाद में, क्योंकि ये मेरे ऊपर अटैक करने लग जाएँगे और मेरे सार्को को भी मार सकते हैं। गाइस देखो मुझे क्या मिला ये ये वो वाली बुशेस हैं जिसमें से हमें वो मिलता है, कोई वो मिलता है, क्या होता है यार, ट्रंट मिलती है, ट्रंट होती है ना, हाँ कुछ उस टाइप के वो मिल रहे हैं। तो देखो कितने सारी चीज़ें मिली हैं मुझे इसके अंदर से। तो ये अभी भी मेरे ऊपर ही अटैक करने में, तो पहले इसको ही मार देता हूँ ये चालिकोथेरियम को। तो इससे मुझे प्राइम मीट, चालिकोथेरियम से बहुत ही अच्छा प्राइम मीट मिलता है। तो मुझे लग रहा है सार्को वहाँ पर ट्रैप हो चुका है ऑटोमेटिक। तो जल्दी से मैं उतर जाता हूँ और मैं अपने सभी इनको क्या कहते हैं पैसिव पे छोड़ देता हूँ और मैं शूट करता हूँ और अपना स्लीपिंग बेड भी लगा देता हूँ। तो वहाँ से सार्को निकल गया था, पर मैं अपने डायनोस को पैसिव करना भूल गया, तो पैसिव कर दिया मैंने और मैंने अब निकाल दिया अपना ट्रैंक एरो। तो उसको डैमेज करता रहेगा, कोई बात नहीं, मेरे पास हेल्थ बहुत सारी है थेरी की। और देख सकते हो मैंने ट्रैंक एरो बजाने शुरू कर दिए इसको। तो हम अगली सीरीज वो स्टार्ट करने वाले हैं यार, थोड़ा मीडियम लेवल पे जाएंगे जहाँ पर 150 लेवल तक के डायनासोर मिलेंगे, क्योंकि इसमें तो बहुत ज़्यादा छोटे लेवल के डायनासोर मिलते हैं तो इतना मज़ा भी नहीं आता और बहुत जल्दी टेम हो जाते हैं। तो इस करके बहुत ही स्लो ऐप क्या कहते हैं, मज़ा नहीं आता इन डायनोस को यूज़ करने में ना। थोड़े बड़े बड़े डायनोस होंगे तो फाइट करने में ही मज़ा आएगा। तो कोई बात नहीं, अभी स्टार्टिंग मैंने गेम शुरू खेलना शुरू करा था, इसकी वजह से ये छोटे लेवल से इजी से खेल रहा था। पर अगले में हम मीडियम हार्ड, फिर ब्रूटल, फिर आगे पता नहीं वेरी हार्ड, कुछ उससे भी ऊपर होता होगा। तो ये बारह लेवल का सार्को हो चुका है नॉकआउट। और प्राइम मीट तो हमारे पास जम के पड़ा हुआ है। आज प्राइम मीट बहुत सारा इकट्ठा करा था मैंने प्राइम मीट, तो प्राइम मीट मैंने डाल दिया इसके अंदर और थोड़ा सिंपल मीट भी डाल देते हैं इसके अंदर, क्योंकि प्राइम मीट स्पॉइल हो जाएगा तो ये ये वाला मीट खाता रहेगा। तो ये टेम हो जाएगा मुझे लग रहा है थोड़े टाइम तक। तब तक हम यहाँ पर थोड़ी गैदरिंग वैदरिंग कर लेते हैं। तो हाँ, मैं वो बता रहा था कि ये ट्रेंड्स जो जो मिलती है ना, तो ये रिप्लांट पीसेस, एक्स होते हैं कुछ, तो ये मैंने अपने बेस में भी लगाए हुए थे। तो आप भी इधर स्पॉम में आगे ना ये थैरी उरी लेके या कोई भी डायनो लेके उससे आप फार्म कर सकते हो। ये जो प्लांट पीसीस होती है ना, तो उससे मिल जाएगा आपको। तो बहुत रात हो चुकी है, तो टॉर्च को ऑन कर देते हैं और देखता हूँ ये टेम हो रहा है या नहीं हो रहा। तो अभी तो हो रहा है टेम, मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इसको टेम होने में। तो तब तक क्या करा जाए, थोड़ी फार्मिंग और फाइबर वाइबर गैदरिंग के लिए बहुत ही अच्छा है, वुड के लिए बहुत अच्छा है, थैच के लिए बहुत अच्छा है और फाइटिंग के लिए तो नंबर वन डायनो है ये। और लेवल फोर्टी का है, देखो अभी इतना अच्छा लेवल है इसका। और जब मैं मीडियम पे खेलने लग जाऊंगा तो तब और ही अच्छा लेवल का मुझे डायनासोर मिलेगा। तो वेट करते हैं हम इसको टेम होने का। मुझे लग रहा है यार इसको टेम होने में सुबह से रात हो जाएगी, फिर रात से दोबारा सुबह हो जाएगी, पर तब तक भी ये टेम नहीं होगा क्योंकि इसका टेमिंग फ़ूड लेवल बहुत जल्दी नहीं गिर रहा और बहुत ही स्लो स्लो गिर रहा है। आप बताना यार फूड लेवल कितने, किस कोई वो आती है स्पीसीज आती है कोई खाने के लिए जिससे फूड लेवल बहुत ही जल्दी गिरे या टेम बहुत जल्दी हो जाए जो फ्री में हो। और इसको नार्को बेरीज खिला देता हूँ मैं, एक बार में एक ही नार्को बेरी खा रहा है, ये बहुत ही बेकार बात है। और मेरे पास वो भी नहीं पड़ा, नारकोटिक्स भी नहीं पड़े हुए कि अगर ये अनकॉन्शियस से जल्दी उठेगा तो नेक्स्ट टाइम मैं वो रखूँगा यार, क्या कहते हैं, नारकोटिक्स। तो सुबह से रात, रात से सुबह हो चुकी है और ये अभी तक टेम हुआ है सिक्सटी परसेंट। तो हो रहा है टेम हो रहा है, तो कोई बात नहीं, इसको टेम होने देते हैं। और मुझे भी भूख लगी है तो थोड़ा मैं प्राइम मीट भी वो ले ले खा लेता हूँ और उसके बाद दोबारा स्लीप करता हूँ। और जब मैं सुबह उठूँगा तो आप लोगों को एक सरप्राइज़ मिलेगा, वो सरप्राइज़ ये रहा आपके स्क्रीन के सामने। तो वो हो चुका है टेम, ये रहा देखो। और सब कुछ पड़ा हुआ है मुझे मेरे पास इसका। तो वो सैडल वैडल सब लेके आया था मैं घर से, पहले ही दिखा दिया था मैंने आपको कि मेरे पास सैडल भी पड़ा हुआ है इसका भाई। बहुत ही अच्छे लेवल का सैडल है मेरे पास इसका। अच्छे लेवल का तो नहीं, मैंने खुद ही क्राफ्ट करा था ना, आर्मर ट्वेंटी फाइव लेवल के समथिंग का है। तो सारी चीज़ें मैं ना अपने इस थैरी से निकाल के अर्जेंट इस पे डाल दूंगा, क्योंकि थैरी को हम अपने बेस पे बाद में टेलीपोर्ट कराएंगे तो सारा सामान वो हो जाता है, ड्रॉप हो जाता है। तो यार वो आइटम्स ड्रॉप नहीं होनी चाहिए थी, तो फिर और अच्छा वो होता, रिक्वेस्ट तो कर सकते थे हम। तो इसके ऊपर सैडल लगा देता हूँ, कितने लेवल का हो चुका है ये, सेवनटीन लेवल का हो चुका है। तो कोई नहीं, हम आगे जाके बड़े लेवल का भी टेम करेंगे। और भाई कैप्रोचोरस ने पकड़ लिया मुझे, रुक जा बेटा अभी मेरे भाई ये मार ना दे। और मेरा sarco इसके ऊपर अटैक कर रहा है, तो ये अच्छी बात है। और मैंने मेरे इस बो में वो लगे हुए थे, क्या कहते हैं, ट्रैंक एरोस, तो जिसकी वजह से डैमेज नहीं आ रहा था, नहीं तो एक ही शॉट में मर जाता। तो मैंने स्विच कर ली और देखो कितने सारे वो आ चुके हैं। रुको, ये देखो सार्को का टर्न देखा आपने, लेफ़्ट टू राइट एक सेकंड में इसने यहाँ से वहाँ टर्न कर लिया। और ये अपने मुंह में ये छोटे मोटे रैप्टर्स या डिफ्लोसोरस, डिल्फोसोरस, इनको तो एक ही बार में पकड़ लेता है। जो ये अभी घूमने वाला अटैक करा ना इसने, इससे पकड़ लेता है ये अपने मुंह में। तो ये देख सकते हो इसके स्टैट्स कैसे हैं, हेल्थ स्टेमिना तो ठीक है, मिली डैमेज भी ठीक है। अभी मीडियम डायनासोर है, आगे जाके इसका लेवल अप करेंगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और आने वाली सीरीज़ में हम मीडियम लेवल की सीरीज़ बनाएंगे जिसमें 150 तक के डायनासोर होते हैं, तो उसमें मज़ा भी आएगा। पर उसमें यार जो एक्सपी होती है ना, वो थोड़ी थोड़ी नहीं बहुत ही ज़्यादा स्लो गेन होती है, तो उसमें डिफ़िकल्ट होता है प्ले करना। तो कोई बात नहीं, उसमें भी प्ले करेंगे हम। और इधर कैप्रोचुरस को मारा हुआ है तो इसको भी फार्म कर लेते हैं जल्दी से। मीट और हाइट फार्मिंग के लिए बहुत ही अच्छा है और प्राइम मीट के लिए भी बहुत ही अच्छा है ये डायनो। प्राइम मीट भी बहुत ही ज़्यादा फार्म करके देता है। तो चलो स्वैम्प को हम तो सार्को को लेके चलते हैं हम और स्वैम्प के अंदर, और इससे हम स्वैम्प को एक्सप्लोर करते हैं। तो यहाँ पर और भी ज़्यादा सार्को घूम रहे हैं, कोई अच्छे लेवल का मिल जाएगा तो उसको टेम कर लेंगे, पर नहीं सेवन लेवल का मिल रहा है, कोई थर्टी लेवल के समथिंग मिल जाएगा ना तो हमारा सार्को को बोनस लेवल मिल के फिफ्टी लेवल समथिंग हो जाएगा सार्को हमारा। तो ये वाले सार्को को भी ख़त्म कर दिया जाए क्या? लग तो रहा है कि ये सार्को को भी मैं जल्दी से ख़त्म कर दूंगा। और मैंने अपने इस सार्को को भी बहुत ही जल्दी से ख़त्म कर दिया। और यहाँ पर एक और डिफ्लोसोरस घूम रहा है, तो देखा इसका टर्न रेडियस देख सकते हो आप कितने जल्दी घूमता है। तो इसलिए सार्को एक ओपी डायनासोर है। ये देखो, ये नए नए अटैक्स दिखा रहा हूँ मैं आपको इसके। तो मेरा थेरी देखो, अब उसके ऊपर हिट पड़ा तो उसने मार दिया उसको। तो स्पैम को तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर लिया, अब थोड़ा वाटर को भी एक्सप्लोर कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि आगे वाले आने वाले एपिसोड में हम करेंगे एक्सप्लोर वाटर के अंदर सार्को को लेके जाके अच्छे डायनासोर को टेम करके लेके जाएंगे। देखो वाटर के अंदर क्या स्पीड में भागता है भाई, ये बहुत ही तेज़ डायनासोर है ये वाटर के अंदर। मुझे लग रहा है ये बहुत ज़्यादा स्पीड में भागता है। और एक डॉल्फिन्स होती हैं वो भी इतनी स्पीड में भागती हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।